गुड मॉर्निंग बच्चों। तो आज जो है हम पढ़ने वाले हैं Subtraction of vector. इससे पहले वाले वीडियो मैंने बताया था एडिशन ऑफ वेक्टर, ठीक है। उसमें हमने ज्योमेट्रिकल मेथड बताया था या ऑर्थोडॉक्स मेथड जो पहले यूज किया जाता था, पहले मतलब नहीं कह सकते हैं, जो आसान तरीका था सिर्फ ज्योमेट्री समझ के, ठीक है। उसके बाद हमको पढ़ना था parallelogram law of vector addition, वो इस टॉपिक के बाद पढ़ाऊँगा जो कि आपका बेसिकली स्टार्ट करेगा वेक्टर इलेवेंथ का, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेरिवेशन कराऊंगा और न्यूमेरिकल्स डिस्कस करूँगा, ठीक है। सो, क्या है ये subtraction of vector. Subtraction of vector मान लीजिए कि ये आपका वेक्टर बी है, ठीक है। मैंने बोला कि ये आपका वेक्टर बी है और अगर इसका मैंने अपोजिट बनाना है इस वेक्टर बी का, तो क्या करना पड़ेगा, मैग्नीट्यूड में तो कोई चेंज करना नहीं है क्योंकि अपोजिट करना है। उसको क्या करेंगे, सेम मैग्नीट्यूड को अपोजिट डायरेक्शन, यानी आप 180 डिग्री से उसे घुमा देना, तो क्या हो जाएगा कि अपोजिट ऑफ that vector हो जाएगा, ठीक है। जैसे हम कह रहे हैं कि कोई फाइव साउथ का वेक्टर है, ठीक है, फाइव उसकी मैग्नीट्यूड है साउथ डायरेक्शन में, अगर मैं इसे फाइव नॉर्थ कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा और उसका डायरेक्शन बदल जाएगा, यानी दोनों कैसे हैं, अपोजिट वेक्टर है। यही कॉन्सेप्ट हम यूज करेंगे शिफ्टिंग वाली कॉन्सेप्ट को Subtraction of vector बताने के लिए, ठीक है। तो Subtraction of vector में भी आप वही करोगे, हेड टू टेल जोड़ना है, बस ये क्या करोगे, जो प्लस बी था या जो प्लस ए था उसको आप क्या बना दोगे, माइनस ए बना दोगे। एक एग्जांपल से आपको समझाता हूँ, ये आपका वेक्टर ए है, ये आपका वेक्टर बी है, ठीक है। मान लीजिए हमें जोड़ना है vector A minus vector B, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, वेक्टर ए को बना देंगे, यहाँ पर इसे भूल जाइए, इसे छोड़िए, ठीक है। मान लीजिए हमें करना है यहाँ पर vector B minus vector A, ठीक है। वेक्टर बी ये सीधा सीधा है तो इसे सीधा सीधा ड्रॉ कर देंगे। लेट मी ड्रॉ अगेन, ये आपका क्या है, vector B, this is your vector B, ठीक है। अब वेक्टर ए जो है उसकी डायरेक्शन हेड टू टेल है, ठीक है, तो ऐसे ज्वाइन करना चाहिए था मुझे, लेकिन यहाँ पर क्या कर दूंगा, अपोजिट कर दूंगा, ठीक है। ये वेक्टर ए को इस तरीके से ड्रॉ कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ टेल से हेड ऐसे ज्वाइन किया vector A, and this after joining this tail to head we are going to find the resultant vector. ये आपका रिजल्टेंट होगा, चाहे आप वेक्टर ए माइनस बी करिए या वेक्टर बी माइनस ए करिए, ये आपका रिजल्टेंट वेक्टर आएगा, ये यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है, Subtraction of vector में the main point is we have to change the vector which is going to subtract. यहाँ पर मैंने क्या किया है, बी माइनस ए, इसी तरीके से आप करिएगा ए माइनस बी, और करके होम असाइनमेंट है कि दिखाइएगा, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर दूसरा वेक्टर ए और वेक्टर बी का, तो वेक्टर ए आप पहले ड्रॉ कर लीजिए। Let me draw vector A, this is your vector A, उसमें कोई चेंजिंग नहीं करनी। यहाँ पर क्या है, माइनस बी है, यानी इस वेक्टर का माइनस लेंगे तो ये बी वेक्टर है, ठीक है। तो माइनस बी वेक्टर किस तरीके से हो जाएगा, इस तरीके हो जाएगा। तो after joining this head to tail join करेंगे तो इस तरीके से मैंने माइनस बी वेक्टर ज्वाइन किया है, फिर इसके टेल से और इसके हेड को ज्वाइन कर देंगे तो ये मेरा क्या हो जाएगा, रिजल्टेंट वेक्टर। तो काफ़ी आसान है ज्योमेट्रिकली करना, करके देखिएगा दो चार ठे ठीक, अब देखते हैं कंपोनेंट ऑफ वेक्टर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत लोगों को क्लियर नहीं होता है कंपोनेंट ऑफ वेक्टर कैसे निकालते हैं, ठीक है। इसे डायग्राम से समझिए। ये देखिए दो एक्सिस होता है एकदम बेसिक से, ये एक्स एक्सिस होता है और वो वाई एक्सिस होता है, ठीक है। यहाँ पर मैंने कोई ये ए वेक्टर है, ठीक है, ओरिजिन से पास करा, this is your A vector. वो एंगल कितने पे है, थीटा एंगल एक्स एक्सिस पे है, ठीक है, अलाइंड है थीटा एंगल एक्स एक्सिस पे। यहाँ पर ये डायग्राम साफ साफ समझ में आ रहा होगा, ठीक है। इसके नोटेशन का तरीका होता है, जो एक्स एक्सिस पे होता है उसे लिखते हैं कि ए एक्स, ठीक है। कंपोनेंट ऑफ वेक्टर है ये, ए वेक्टर का एक्स वाला पार्ट है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट भी कहते हैं इसे। और ये कितना है, ए वाई वर्टिकल कंपोनेंट। ये नेमिंग मैंने कर दिया। अगर आपको निकालना हो कि ए एक्स की वैल्यू क्या है तो आप कैसे निकालोगे, ठीक है। एक्स की वैल्यू निकालने के लिए ये थीटा है, थीटा के सामने वाला क्या होता है, परपेंडिकुलर, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, बेस, ठीक है। बेस क्या है, ए एक्स है, और ये ए क्या है, ये आपका वेक्टर ए जो है हाइपोटेनियस है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अगर मैं करता हूँ तो ए वाई बाई ए जो है, ठीक है, ए वाई ये perpendicular upon A hypotenuse which is sine theta. तो ए वाई की वैल्यू क्या आएगी, ए साइन थीटा, यानी कि वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेक्टर कितना आता है, vector into sine theta, sine theta का टर्म आएगा। उसी तरीके से अगर हॉरिजॉन्टल निकालना हो तो ये बेस है और ये हाइपोटेनियस है, तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस क्या होता है, cos theta, A X by A is equals to cos theta, so the value of A X is equals to A cos theta. अब कोई पूछे कि हमेशा क्या हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कॉस थीटा होता है, तो ये बात सही नहीं हो सकती है, ये डिपेंड करता है उस एंगल पे। देखिए दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको या दूसरा तरीका आपको बताता हूँ, ठीक है। अब मैंने वेक्टर ए को किससे अलाइन कर दिया, थीटा एंगल से अलाइन किया है वाई डायरेक्शन में, ठीक है। तो अब देखिए थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर यानी ए एक्स वाला जो हो जाएगा वो परपेंडिकुलर पार्ट होगा, this is your base part and this is your hypotenuse part, ठीक है। तो यहाँ पर जो ए एक्स आएगा वो कौन सा आएगा, A X is equals to A sine theta. जरूरी नहीं कि हर बार एक्स एक्सिस पे जो वेक्टर हो वो कॉस थीटा ही है, it's depend on the value of angle कि आपने एंगल किधर लिया है। अगर एंगल इंक्लाइंड है एक्स एक्सिस से तो पार्ट क्या आएगा, ए कॉस थीटा। यानी कि एक ट्रिक बता देता हूँ कि जिससे थीटा, जिससे थीटा टच करता है, ठीक है, थीटा टचिंग वाला जो होता है वो क्या होता है, कॉस थीटा। देखिए यहाँ पर ए वाई कॉस थीटा, और थीटा से दूर वाला जो साइड होता है वो क्या हो जाएगा, साइन थीटा, ठीक है। यहाँ पर देखिए इस बात को, थीटा जो है टचिंग है किसके साथ, एक्स वाले के साथ, तो इसके साथ क्या लगा देंगे, कॉस थीटा। अगर आपको कुछ नहीं आता है, ब्लैंक हो गए एग्जाम में तो। और जो थीटा के दूर वाला पार्ट है वहाँ पर क्या लगा देंगे, साइन थीटा। यानी थीटा को जो टचिंग रहता है वो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है, और थीटा को जो नॉन टचिंग पार्ट होता है वो क्या होता है, वर्टिकल कंपोनेंट होता है। So this is the resolution of vector. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। A component of vector is the projection of the vector on its axis. यही बात अभी तक मैंने डिस्कस किया है। इसको एक छोटे से लाइन में अगर मुझे करना हो तो इस तरीके से करके बता सकते हैं, ठीक है।
अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यूनिट वेक्टर, ठीक है। टाइप्स ऑफ वेक्टर मैंने इसको बताया था, लेकिन आज इसको बताने का थोड़ा अलग ही पर्पज़ है, ठीक है। इसको समझते हैं। यूनिट वेक्टर क्या करता है? यूनिट वेक्टर का सिर्फ और सिर्फ एक ही काम होता है कि वो डायरेक्शन देता है। उसकी मैग्नीट्यूड कितनी है? वन है। वन से तो कोई मतलब है नहीं, वन किसी मल्टीप्लाई करे, जोड़े घटाएं वेक्टर में तो कोई अंतर नहीं आता। अंतर क्या करेगा? वो सिर्फ और सिर्फ किसी वेक्टर को डायरेक्शन दे सकता है। Its sole purpose is to put along the any direction, यही इसका सोल पर्पज होता है, ठीक है। एक नंबर का न्यूमेरिकल आ जाता है कि यूनिट, एक क्वेश्चन आ जाता है कि यूनिट वेक्टर का सोल पर्पज या यूनिट वेक्टर का एम क्या है, तो हम डायरेक्शन देते हैं किसी वेक्टर क्वांटिटी को, ठीक है। Okay, so the unit vector are three positive direction. अब देखिए तीन पॉजिटिव डायरेक्शन है यूनिट वेक्टर को शो करने के लिए हमारे पास, ठीक है, एक्स वाई और जेड, ठीक है। अब देखो इस एक्स वाई किसी भी चीज़ के ऊपर अगर कैप लगा दूं मैं, जैसे एक्स कैप, टोपी कहते हैं इसे, कैप कहते हैं, तो ये क्या बताता है? यूनिट वेक्टर, यानी इसका मैग्नीट्यूड कितना है बच्चा? मैग्नीट्यूड इसका है वन। उसी तरीके से हमने फिजिक्स में क्या कर दिया है, जो एक्स एक्सिस होता है उधर आई कैप बोल दिया है, ठीक है, ठीक है, unit vector along X direction. और जो वाई एक्सिस है उसको क्या बोला है? J vector, J cap vector. ये क्या होता है? Unit vector along Y axis. और ये जेड की तरफ क्या है? के है, ठीक है। ये क्या है? Unit vector along Z axis, ठीक है। तो अगर मुझे लिखना हो, ठीक है, अगर दो डायरेक्शन हो तो कैसे लिखेंगे? राइट हैंडेड कोऑर्डिनेट सिस्टम इसे बोला जाता है। अगर देखिए कोई कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ये एक्स है, ये वाई है, तो हमें लिखना होगा तो ये मान लीजिए हमारा ए एक्स होता है, ये आपका क्या होता है? ए वाई होता है। इसकी डायरेक्शन में क्या होता है? आई कैप, और इधर क्या होता है? जे कैप होता है, ठीक है। तो अगर इसको लिखना हो तो हम लिख सकते हैं vector A is equals to A X I cap plus A Y J cap. ये क्या बताता है कि ए एक्स तो मैग्नीट्यूड बता रहा है कि एक्स डायरेक्शन में वेक्टर ए इतनी यूनिट का है, और ये आई कैप क्या बता रहा है कि एक्स डायरेक्शन की तरफ यानी हॉरिजॉन्टल एक्सिस की तरफ वेक्टर मूव कर रहा है, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर ए वाई जे क्या बताता है? ए वाई आपको मैग्नीट्यूड बताएगा और जे क्या बताएगा? डायरेक्शन, कि किस डायरेक्शन में आपका वेक्टर ये शो कर रहा है। ये किस डायरेक्शन में शो कर रहा है? वाई एक्सिस में। अगर थ्री डायमेंशनल लेते हो तो एक और टर्म यहाँ पर लगा देना, A Z K cap. A Z क्या बताएगा? मैग्नीट्यूड, और के कैप क्या बताएगा? Direction. Okay, so will discuss the later thing on another day. Thank you.